नमस्कार दोस्तों, lalit jyotish samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो आप सब लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट्स और फ़ोन कॉल्स पर पूछा है कि क्या हम एक समय में एक से ज़्यादा मंत्रों का जाप कर सकते हैं, दो, तीन, चार मंत्रों का जाप कर सकते हैं। तो देखिए, इसी विषय पर आज के वीडियो में हम विस्तार में बात करेंगे। इस क्वेश्चन को हम दूसरे तरीके से भी पूछ सकते हैं। जैसे आप में से काफ़ी सारे लोगों ने पूछा है कि क्या हम एक समय पर दो तीन देवी देवताओं की पूजा कर सकते हैं, तो इस क्वेश्चन का जवाब भी आज के वीडियो में विस्तार में दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं एक चीज़ ये क्लियर कर दूं कि बहुत से लोग पूछते हैं कि मैं इस देवी देवता की पूजा करता हूं, उस देवी देवता की पूजा करता हूं, कहीं मुझे नुकसान तो नहीं होगा। तो सबसे पहले तो इस चीज़ का मैं जवाब स्पष्ट कर दूं कि किसी भी देवी देवता की पूजा आपको कभी भी नुकसान नहीं देती। बहुत से लोग मिसगाइड करते हैं या बोल देते हैं कि आपने इस देवी देवता की पूजा कर ली तो आपको नुकसान दे जाएगी। नहीं, बिल्कुल नहीं। किसी भी देवी देवता की पूजा आपको कभी भी नुकसान नहीं दे सकती। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आपकी कुंडली के अनुसार, आपके शरीर के ऑरा के अनुसार, आपकी एनर्जी के अनुसार कुछ मंत्र ऐसे ज़रूर हैं जो आपको अधिक फ़ायदा पहुंचाते हैं, लेकिन कोई भी मंत्र आपको कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। कोई ज्योतिष उपाय, कोई तांत्रिक उपाय तो नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन कोई भी मंत्र किसी देवी देवता की स्तुति के लिए होता है, वो आपको कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अब हम बात करते हैं कि क्या तीन चार मंत्र एक साथ पढ़ने चाहिए या हम दो तीन देवी देवता की पूजा एक साथ कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इस क्वेश्चन का जवाब जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप ये जानिए कि जो आपके इष्ट देव हैं, यानी कि जिसकी आप पूजा हमेशा से करते आए हैं, आप उसकी पूजा को कभी भी नहीं छोड़ेंगे। चाहे आपको कितना भी विद्वान व्यक्ति क्यों ना बताए, आप जिस भी देवी देवता की पूजा करते हुए आए हैं शुरू से अभी तक, उस देवी देवता की पूजा कभी नहीं छोड़ेंगे। अब मैं आपको साइंटिफिक तरीके से ये बात समझाता हूं। मान लीजिए आप हनुमान जी की पूजा करते हैं, आप शुरू से हनुमान जी का, श्री राम जी का स्मरण करते आए हैं। अब आपको किसी ने बता दिया कि आपके ऊपर शनि भारी चल रहा है, शनि की ढैया चल रही है, साढ़े साती चल रही है, या दशा या अंतर्दशा में शनि आपको परेशान कर रहा है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं हुआ कि आप शनि देव की ही पूजा करने लग जाएंगे। आप उस समय में शनि का मंत्र पढ़ सकते हैं, आप उस समय में शनि की स्तुति कर सकते हैं, शनि से संबंधित उपाय कर सकते हैं, लेकिन ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि आप हनुमान जी की पूजा छोड़ देंगे।
आशा करता हूं इस एग्जाम्पल से ज़रूर आपको समझ में आया होगा। अब बहुत से लोग क्या करते हैं कि चार चार पांच पांच मंत्र, तीन तीन चार चार मंत्र एक साथ पढ़ रहे हैं। आप अगर ऐसा करने वाले लोगों में से हैं तो आप स्पष्ट रूप से जान लीजिए कि इस तरह से मंत्रों का जाप करने से आपको कभी भी लाभ नहीं मिलेगा। प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करने वाले लोगों का दाम्पत्य जीवन अधिकतर खराब रहता है। इसीलिए अगर सब चीज़ें आप करिए लेकिन लिमिट में करिए। आपको अपने गृहस्थ जीवन में कोई तांत्रिक तो बनना नहीं है, तो करना क्या है आपको वो मैं आपको बताता हूं। देखिए, आप क्या करें कि मान लीजिए आप हनुमान जी की पूजा करते हैं तो आप इसके साथ शिव जी की पूजा कर सकते हैं, ठीक है। आप दुर्गा माता की पूजा कर सकते हैं, कोई बुराई नहीं है। लेकिन एक तरफ तो आप तुरंत आपने पढ़ा हनुमान जी का मंत्र और उसके साथ गणेश जी का मंत्र पढ़ दिया, उसके साथ श्री कृष्ण का मंत्र पढ़ दिया, इस तरह के मंत्र पढ़ने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों। ऐसा आप बिल्कुल ना करें। एक तरीका मैं आपको और समझाता हूं जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आपने टीवी प्रोग्राम में या यूट्यूब चैनल्स पर काफ़ी बार देखा होगा कि लोग बताते हैं कि आज आप इस मंत्र का जाप करें, आपको ये समस्या चल रही है तो इस मंत्र का जाप करें। नहीं, ऐसा बिल्कुल ना करें। एक मंत्र में इतनी शक्ति होती है कि वो जीवन से जुड़ी जितनी भी समस्याएं होती हैं उनको हल कर सके। एक मंत्र में इतनी शक्ति होती है कि जीवन में जो भी आपको चाहिए वो सभी आपको दे सकता है। इसीलिए आप एक मंत्र पे अपनी कमांड बनाइए, एक मंत्र को अपनी आत्मा में, अपने मन में, अपने तन मन में बसाइए, उसी से आपको सारी समस्याओं से निजात मिलेगी। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से समझ लीजिए कि जो एक मंत्र होता है वही सब कुछ आपको दिला सकता है। अब जैसे कि कुछ मंत्र होते हैं, आप हनुमान जी की पूजा कर रहे हैं तो आप राम जी की पूजा कर सकते हैं, कोई बुराई नहीं है। आप दुर्गा माता की पूजा कर रहे हैं तो साथ में आप बजरंग बली की पूजा कर सकते हैं, कोई बुराई नहीं है। अब देखिए, कई बार लोगों के साथ क्या समस्या आती है, इंसान पूजा तो करने वाला है साईं बाबा की, अचानक होता क्या है कि आपको टीवी प्रोग्राम में किसी ने बता दिया कि एकादशी आने वाली है, आप विष्णु मंत्र का जाप करें। अब बड़ी कंफ्यूजन हो जाती है कि क्या करें। देखिए, ऐसे में आप क्या करेंगे कि आप अपने साईं बाबा की पूजा ना छोड़ें। ये तो एग्जाम्पल था, आप जिस भी इष्ट देव की पूजा करते हैं उसकी पूजा ना छोड़ें। और अगर आपको एकादशी के लिए प्रयोग करना है तो आप विष्णु मंत्र का जाप कर सकते हैं। मैं आपको आदर्श रूप से एक ये सलाह देना चाहूँगा कि अगर आपको इस तरह की किसी भी घटना में किसी भी तरह की कंफ्यूजन होती है तो आप क्या करें, मान लीजिए आप शिव जी की पूजा करते हैं और आपको उपाय करने के लिए बोल दिया गया कृष्ण का। अब आपने कभी श्री कृष्ण की पूजा करी ही नहीं है, तो आप पूजा तो करें श्री कृष्ण की, लेकिन उसमें स्वरूप देखें शिव जी का। आप अपने इष्ट देव का स्वरूप अपने मन में ऐसा बनाइए कि आप किसी की भी पूजा करें, हर देवी देवता में आप उसी का स्वरूप देखें। क्योंकि एक बात आप सभी को पता है कि सभी देवी देवता एक हैं, लेकिन जो उपाय हैं वो कभी-कभी अलग करने पड़ जाते हैं। एक बात मैं ये बताना चाहूंगा आप सबको कि आप किसी भी मंत्र का जाप करें, उसका समय आप निर्धारित रखें। आप कोई भी पूजा पाठ करें, उसका समय आप ज़रूर निर्धारित रखें, एक ही समय रखें ताकि आपको फ़ायदा मिले। अगर आप कभी 10 बजे पूजा करते हैं, कभी 12 बजे करते हैं, तो इस तरह की पूजा ज़्यादा फलदायी नहीं होती। इसीलिए अच्छा होगा कि जब भी आप पूजा करें तो किसी भी एक समय पर ही करें, ताकि आपको उस पूजा का पूरा फल मिल सके। दूसरी बात एक ये है कि जब भी आप पूजा करें, कोई भी मंत्र का अनुष्ठान करें या किसी भी मंत्र को उठाना चाहें या किसी भी मंत्र का संकल्प लें, तो सबसे पहले अपने पितरों की पूजा ज़रूर करें। क्योंकि अगर आप अपने पितरों की पूजा नहीं करते या नहीं कर रहे, तो ये जान लीजिए कि किसी भी देवी देवता की पूजा सफल नहीं हो पाती। इसीलिए आपको मैं सलाह दूंगा, आप कोई भी मंत्र करें, कोई भी पूजा पाठ करें, अपने पितरों की पूजा आप ज़रूर करें। और बहुत अच्छा होगा कि कोई भी मंत्र जाप करने से पहले आप किसी गुरु से कोई मंत्र ले लें, और ऐसा नहीं है तो आप जिस देवी देवता के प्रति सबसे ज़्यादा आकर्षित होते हैं, जो भी देवी देवता आपको सबसे ज़्यादा आकर्षित करते हैं, आप उस देवी या देवता का देवी या देवता का मंत्र पढ़ें। या बचपन में आपके मन में जिस भी देवी देवता के लिए अटूट श्रद्धा थी, आप उसका मंत्र पढ़ें। या जब भी आप संकट में होते हैं, आप पर कोई मुसीबत आ जाती है या आपको किसी भी प्रकार का डर लगने लगता है, तो जिस भी देवी देवता का आ, नाम आपके मुंह से सबसे पहले निकलता है, आप उस देवी या देवता के मंत्र का जाप कर सकते हैं। रात में जब आप सोते हैं तो कई बार बहुत से लोग डर जाते हैं, अचानक झटका लग जाता है, कोई बुरा सपना आ जाता है, तो सो के उठने के बाद या उसी समय जो भी आपके मुंह से सबसे पहले मंत्र निकले या जिस भी देवी देवता के नाम निकले, उस देवी देवता के मंत्र का जाप भी आप कर सकते हैं।
देखिए दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी कुंडली के अनुसार कोई मंत्र पढ़ना चाहते हैं जो आपके शरीर की एनर्जी से मैच करे, जो आपके शरीर के ऑरा से मैच करे, तो lalit jyotish samadhan पर दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। यहाँ मंत्र प्रदान किए जाते हैं जो आपको पढ़ने होते हैं। ये मत पूछिएगा कि 43 दिन पढ़ना है, कितने दिन पढ़ना है। जो भी मंत्र मैं यहाँ पे प्रदान करता हूँ वो मंत्र जीवन भर के लिए होता है। मंत्रों को अपने जीवन का नियम बनाइए। ऐसे मत सोचिए कि ये हमने इतने दिन कर लिया तो हमें क्या लाभ होगा। मंत्रों को अपने जीवन का नियम बनाइए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हमने बहुत विस्तार में जाना कि क्या मंत्रों का जाप, दो या तीन मंत्रों का जाप एक साथ करना चाहिए। तो स्पष्ट रूप से जवाब है ना, नहीं करना चाहिए। एक ही मंत्र का जाप करिए तो आपके लिए अच्छा होगा। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।